Hey, this is Rounaq Malhotra और मैं आपका स्वागत करता हूं learn guitar with Rounaq series के एपिसोड थ्री में। लास्ट एपिसोड्स में हमने सीखा गिटार को पकड़ने का सही तरीका और गिटार को ट्यून कैसे करना होता है। अगर आपको इनमें अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज इस वीडियो से पहले आप पुराने एपिसोड्स को देखिए, वहां जाके पहले अच्छे से क्लियर कीजिए अपने सारे डाउट्स को, जिसमें मैंने बिल्कुल डिटेल में समझाया है, और उन वीडियोस के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इंफॉर्मेशन कार्ड्स में आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं इन स्किल्स को लेके, आपने बिल्कुल अच्छे से गिटार अपना ट्यून करके रख रखा है और आपको बिल्कुल अच्छे से पकड़ना आता है गिटार को, तो ये आपके लिए है lesson three, how to hold a plectrum in a correct way. So finally आज हम गिटार को बजाने वाले हैं। गिटार को कई तरीकों से बजाया जा सकता है। कुछ लोग अपने थंब को प्रेफर करते हैं, कुछ लोग फिंगर पिकिंग करते हैं और कुछ लोग अपने नेल से बजाते हैं। ये सभी तरीके सही हैं अगर सही सॉन्ग में सही जगह पे बजाए जाएं तो। लेकिन एक तरीका है जो बहुत ही इजी है, बहुत ही कॉमन है और मोस्टली हर सॉन्ग में काम करता है, जो है Plectrum से बजाना। तो शॉर्ट में इसे पिक भी बोलते हैं। मैं बिगिनर्स को रिकमेंड करूंगा कि आप Plectrum से बजाना सीखें। अगर इससे बजाना आपने सीख लिया तो आप गिटार बहुत ही जल्दी सीख जाएंगे और बाकी के स्टाइल्स आपके लिए सीखना बहुत ही आसान हो जाएगा। इवन जब मैंने सात साल पहले गिटार सीखना शुरू किया था, मैंने भी Plectrum से ही शुरू किया था। ये सबसे बेस्ट तरीका है, सबसे इजी है और लॉन्ग टर्म में भी आपको बहुत ही हेल्प करेगा, सबसे बेटर रहेगा आपके लिए। थोड़ी सी हम प्लेक्ट्रम्स की बात करें तो प्लेक्ट्रम्स अलग अलग कलर्स में, अलग अलग शेप्स में, अलग अलग ब्रांड्स, अलग अलग मटेरियल से बनाते हैं। ज्यादातर प्लास्टिक के होते हैं और कभी कभी वुड्स के भी देखने को मिलते हैं। अभी हम स्ट्रमिंग करने वाले हैं, तो स्ट्रमिंग के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि जो भी आपकी पास की शॉप पे सबसे पतला Plectrum अवेलेबल हो उसे खरीद लीजिए। वो बिगिनर्स के लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा। स्टार्टिंग में कम थिकनेस का लेंगे तो स्ट्रमिंग आपकी बहुत ही आसानी से हो जाएगी। तो बिगिनर्स के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि सबसे पतला और साथ में दो चार अलग अलग थिकनेस के भी खरीद लीजिए, क्योंकि जब आप सबसे पतले से बजाना सीख जाएंगे तो आप उन पर शिफ्ट भी कर सकते हैं और एक्सपेरिमेंट आप फिर बाद में कर सकते हैं कि कौन सा आपके लिए सबसे अच्छा रह रहा है, कौन से Plectrum से बजाने में आपको सबसे ज्यादा कंफर्टेबल लग रहा है और आपको बहुत ही मजा आ रहा है बजाने में। तो अब हम बात करेंगे कि Plectrum को पकड़ने का सही तरीका क्या है और हम इससे कैसे गिटार को बजाने वाले हैं। तो अलग अलग शेप्स के प्लेक्ट्रम्स हैं। ये है हार्ट शेप का, ये है ट्रायंगल शेप का, ये भी ट्रायंगल शेप का है, थोड़ा सा लंबा आइसोसेलेस ट्रायंगल की तरह है। मैं प्रेफर करता हूँ हार्ट शेप का, जो मुझे बहुत ही पसंद है। तो इसी से मैं आपको सिखाता हूँ पकड़ने कैसे। बाकी प्रोसीजर सबका सेम ही है। तो ये है मेरे पास एक हार्ट शेप का Plectrum, जिसके अंदर नीचे की तरफ एक एंगल है।
तो यही एंगल हमारा गिटार की स्ट्रिंग्स को टच होता है और साउंड प्रोड्यूस करता है। इस Plectrum को पकड़ने के लिए अपनी जो पॉइंटिंग फिंगर होती है, हमारी फर्स्ट फिंगर होती है, उसके ऊपर रखिए और एंगल को इस फिंगर से आउटवर्ड डायरेक्शन में पॉइंट कीजिए, जैसे कि ये इसमें से बाहर निकल के जा रहा हो। और जो हमारा अंगूठा होता है वो इसके ऊपर ऐसे आएगा, यानी कि जो ये एंगल है हमारा, ये अंगूठे के साइड से निकलेगा। नब्बे डिग्री के एंगल पे जो ये हमारा कॉर्नर है ये पॉइंट करेगा। तो फिंगर की टिप की डायरेक्शन में और अंगूठे के साइड की डायरेक्शन में ये Plectrum पॉइंट करेगा। अब इसके यहाँ पर आपको वन सेंटीमीटर का अप्रोक्सीमेटली गैप छोड़ना है। गिटार पे Plectrum से बजाने के लिए आपको अपना हैंड रखना है कि आपका Plectrum बिल्कुल ये सेंटर में आए, लाइक this, और ये एक इस मोशन में आपका हैंड मूव होगा, नीचे ऊपर, डाउन अप डाउन अप। तो आप देख सकते हैं हल्का सा ये नीचे की तरफ राउंड हो रहा है, यानी यहां से अगर हम शुरू हुए तो ये राउंड हो रहा है लाइक this. ये हमारे हैंड की मूवमेंट होगी। इस मूवमेंट को मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा स्ट्रमिंग के वक्त जब आपको सिखाऊंगा। अभी हम ध्यान दे रहे हैं Plectrum को सही से पकड़ने के तरीके पे। अभी जब आप गिटार को बजाएंगे तो ये अटकेगा, देखिए एक एक तार के अंदर ये अटक रहा है थोड़ा थोड़ा, लाइक this. तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको थोड़ा सा अंगूठा का एंगल बनाना होगा, लाइक अंगूठे को थोड़ा सा ऐसा करना होगा अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी डिग्री के एंगल पे, लाइक ऐसे की बजाय आप हल्का सा ऊपर उठा रहे हैं, बस हल्का सा, ठीक है, जिससे जो ये जो तार का और Plectrum का एंगल होगा बिल्कुल सीधा ना होके हल्का सा स्लांट होगा, हल्का सा ये ट्वेंटी डिग्री के एंगल पे होगा। इससे ये आराम से ट्रेवल कर पाएगी। ये देखिए, अगर सीधा होगा तो ये अटकेगी लाइक this, लेकिन एंगल में होगा तो ये बड़े आराम से मूव कर पा रही है। तो हल्का सा आप एंगल ही रखिए, ठीक है। Plectrum को फिंगर की तरफ पॉइंट करके पकड़िए, थंब ऊपर रख दीजिए, जिसकी साइड में वन सेंटीमीटर का आप गैप छोड़िए लाइक this, और बजाइए हल्का सा एंगल पे। ये थंब को हल्का सा एंगल में रखना है लाइक this. तो ये हमने सीखा कि Plectrum को कैसे पकड़ना है। अब आप अपने Plectrum को बिल्कुल यहाँ पे सेंटर में रखिए, अपने हैंड को बिल्कुल सही तरीके से पकड़िए, लेफ्ट हैंड को अभी साइड में ही रखिए और बिल्कुल सही तरीके से इस Plectrum को पकड़ के अंगूठे का हल्का सा एंगल होना चाहिए, जिससे ये काफी स्मूथली ट्रेवल करेगा आपकी सारी स्ट्रिंग्स पे। और इस मोशन को कहते हैं, जब हम स्ट्रिंग्स को नीचे की ओर बजाते हैं, इसे बोलते हैं डाउनवर्ड स्ट्रमिंग। थोड़ा सा बजाइए एक दो मिनट के लिए आप।
जब तक आप पूरे कंफर्टेबल ना हो जाए, लाइक this, और आपको मजा आना चाहिए। तो जब आप ये कर पा रहे हैं, बिल्कुल कंफर्टेबल हो जाइए। आज भी प्रैक्टिस कीजिए, कल भी प्रैक्टिस कीजिए, और फिर अगले एपिसोड में मैं जल्द ही आपको लेफ्ट हैंड का यूज सिखाने वाला हूँ। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you so much.